नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मीरा देवी, खबर लहरिया से प्रबंध संपादक। मेरे शो राजनीति रस राय में एक बार फिर से आपका बहुत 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 स्वागत है। दोस्तों, आपने अमृतकाल का नाम तो सुना ही होगा ना? थोड़ा मैंने भी जानकारी इकट्ठा की है। मैं मीडिया चैनलों की रिपोर्ट के हिसाब से बता रही हूँ कि अमृतकाल शब्द का पहली बार इस्तेमाल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 2021 में 75वें स्वतंत्रता दिवस समारोह के दौरान किया था।
अमृत काल का भारत एक फाइटर पायलट की तरह आगे बढ़ रहा है। एक ऐसा देश जिसे ऊंचाइयां छूने से डर नहीं लगता, जो सबसे ऊंची उड़ान भरने के लिए उत्साहित है। आज का भारत तेज सोचता है, दूर की सोचता है और तुरंत फैसले लेता है, ठीक वैसे ही जैसे आकाश से उड़ान भरने वाला एक फाइटर पायलट करता है।
उसके बाद 1 फरवरी 2023 को वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने बजट पेश करते समय इस नाम को बार-बार लिया था, इस शब्द को बार-बार दोहराया था। अमृतकाल शब्द सुनने में तो बड़ा ही अच्छा लगता है। प्रधानमंत्री ने इस शब्द की आड़ में देश को बदलने की बात की है। कितना बदला है, आइए जान ही लेते हैं। इस अमृतकाल की सच्चाई क्या है, वैसे इसको बताने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन फिर भी मैं आपके साथ ये चर्चा करने आई हूँ। देश के कोने-कोने से आने वाली सिर्फ एक दिन की खबरें, क्योंकि मैंने उस दिन सर्च किया था, वो भी 19 फरवरी 2023 को। उस दिन की खबरों ने हैरान परेशान कर दिया है। ये वह खबरें हैं जिन पर बड़े जोर से आवाज़ उठती है, लेकिन सख्त कार्रवाई नहीं होती है। देश का प्रधानमंत्री जब चुप्पी साध ले तो फिर काहे की कार्रवाई। वही कहावत, सैया भय कोतवाल तो डर काहे का। मध्य प्रदेश के उज्जैन शिव मंदिर में मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान की मौजूदगी में महिला पत्रकार के साथ बदसलूकी की खबरें आई हैं। महिला पत्रकार ने खुद वीडियो बनाया है और अपनी आपबीती बताई है।
की सिक्योरिटी में थी, उन्होंने मेरी साड़ी पकड़ के खींची, मैं उनको हटा रही हूँ तो उन्होंने मुझे नोचा भी और ये सारी चीजें कैमरे पे रिकॉर्ड हुई। इतना ही नहीं बल्कि जब शिवराज सिंह चौहान जी के सामने ये सब कुछ हो रहा था, मैंने उनसे कहा तो वो मुझसे माफी मांगने लगे। उन्होंने कहा लेकिन मैं बात नहीं कर पाऊंगा। उनकी पत्नी मौजूद थी लेकिन तब भी उन्होंने रोका नहीं, उन्होंने वो मेरे साथ में रुकी। उन्होंने ये कहा बेटा भीड़ में हो जाता है, भीड़ में ये हो जाता है, ये आपकी बेटियां सुरक्षित है। शिवराज सिंह चौहान।
हरियाणा के मोनू मानेसर के सपोर्ट में, समर्थन में रैली निकाली गई।
जबकि उसके ऊपर दो मुस्लिम व्यक्तियों को जिंदा जलाकर मार देने का आरोप है। छत्तीसगढ़ के रायपुर शहर की सड़कों में तीन घंटे तक एक लड़की को घसीटता मारता एक व्यक्ति दौड़ाता रहा और भीड़ इसकी तमाशबीन बनी रही। किसी ने उसको बचाने की कोशिश नहीं की। बागेश्वर धाम के बाबा धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री का भाई दलित लड़की की शादी में घुसकर दबंगई की। इस लड़की के परिवार ने बागेश्वर धाम के पंडाल में शादी करने से मना किया था। सीतापुर जिले के खैराबाद क्षेत्र स्थित बड़ी संगत के महंत बजरंग मुनि का बयान सोशल मीडिया में आपने तो देखा ही होगा। उन्होंने कहा है कि मुसलमानों का नरसंहार करना पड़ेगा। जब तक मुसलमानों का नरसंहार नहीं होगा, भारत हिंदू राष्ट्र नहीं बनेगा। हालांकि जब इसमें बहुत ज़्यादा चर्चा उठने लगी तब उन्होंने अपनी बात को वापस लिया, लेकिन इतनी बड़ी हिम्मत कहाँ से आ जाती है कि इस तरह की यहाँ बातें खुलेआम में आप कर सकते हैं और आपके ऊपर किसी भी तरह की कोई कार्रवाई नहीं होती है।
पूर्णतया हिंदू राष्ट्र बनाने के लिए वही हिंदुओं को प्रक्रिया अपनानी पड़ेगी और मुसलमानों का नरसंहार करना पड़ेगा। जब तक मुसलमानों का नरसंहार नहीं होगा तब तक भारत भारत पूर्णतया हिंदू राष्ट्र नहीं बन पाएगा, नहीं बन पाएगा।
हरियाणा में पुराने पेंशन की मांग पर पुलिस की बर्बरता की खबरें आप देख ही रहे होंगे। बिहार के मजदूरों ने मनरेगा योजना की मजदूरी बढ़ाने की मांग को लेकर के हफ्तों से दिल्ली के जंतर मंतर में आंदोलन कर रहे हैं, लेकिन क्या हुआ? कोई कार्रवाई नहीं हुई। ये सारी खबरें एक दिन की हैं। सोच लीजिए, हर रोज जानी और अनजानी कितनी डरावनी खबरें होती होंगी जिनसे हम वाकिफ होते हैं और होते भी नहीं हैं। फिर भी मोदी सरकार अभी तीस साल मांग रही है। गृह मंत्री अमित शाह ने एक बयान में कहा है, आप सुन लीजिए। उन्होंने कहा,
भारत को महान बनने की प्रक्रिया नहीं होती। तीस साल तक पंचायत से लेकर पार्लियामेंट तक भारतीय जनता पार्टी आती है, तभी भारत माता को विश्व गुरु के स्थान पर हम बैठा हुआ देख सकते हैं।
जब बीजेपी की सरकार आई थी तब प्रधानमंत्री ने साठ महीने मांगे थे, तो अब ये हाल है। अब सोचो अगर तीस साल मिल जाएंगे तो क्या होगा? फैसला आपका है।
दोस्तों 2014 में बीजेपी पार्टी की सरकार आई थी और तब से अब तक में हर बारी बीजेपी पार्टी या मोदी सरकार ने यही बोला है कि कुछ दिन और दीजिए, देश को बदल दूंगा, स्मार्ट सिटी दूंगा और देश विश्व गुरु बन जाएगा। इसमें भी अमित शाह ने भी यही बोला है कि देश विश्व गुरु बन जाएगा। कैसे विश्व गुरु की बात कर रहे हैं, किस तरह की विश्व गुरु की बात कर रहे हैं? अभी एक दिन की खबरें ही इस रिपोर्ट में आप देख रहे हैं जो बहुत जिन पर चर्चा हो गई है, सोशल मीडिया उस पर कमेंट कर रहा है, खबरें डाल रहा है। मीडिया की हालत क्या हो गई है वो किसी से छिपी नहीं है, लेकिन फिर भी आप विश्व गुरु की बात कर रहे हैं और इस विश्व गुरु बनाने के लिए आप 30 साल मांग रहे हैं। खैर, ये राजनीतिक बातें हैं और राजनीतिक लोगों का काम ही है इस तरह की बातें करना। लेकिन आप क्या सोचते हैं, आपका क्या सोचना है, आपका क्या फैसला है?
khabar lahariya, आपकी खबर, आपकी भाषा।